शादी के बाद जब हम लोग हनीमून पे जा रहे थे तो चंडीगढ़ रास्ते में मुझे ना सोया बिरयानी खाने को मिला था, जो बहुत टेस्टी लगा था, यकीन मानिए इतना टेस्टी था। तब से मुझे, मैं है ना घर पे ये सोयाचाप बिरयानी बनाती हूँ। ये बिल्कुल इजी होता है, वेजिटेरियन के लिए बहुत अच्छा डिश है। एक बार ट्राई करके देखिएगा, मुँह में पानी ना आ जाए तो तो बात मत कीजिएगा, फिर कमेंट्स में भी बताइएगा। तो सोया चाप कल मेरे हस्बैंड खरीद के लाए थे, ये आपको रिलायंस स्टोर, बिग बाज़ार, डी मार्ट कहीं भी मिल जाएगा, या जहाँ पनीर वनीर मिलता है वहाँ पे मिल जाएगा। तो सोया चाप को मैंने फ्रीज़ में रखा था, फ्रीज से निकाल के उसको है ना ठंडे पानी में रख के बॉयल होने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा सोया चाप बॉयल हो रहा है, तब तक हम लोग बिरयानी बनाने के चावल का तैयारी करते हैं। चावल को दो से चा, नहीं चार पानी अच्छे से धो लेंगे जब तक चावल हमारा क्लियर ना दिखे। और ये बासमती राइस है और इसे फुला के आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम लोग प्याज वाज कटिंग करेंगे, तब तक हमारा चावल फूल भी जाएगा। चावल फुला के बनाने से बहुत ज़्यादा लंबा लंबा खिला खिला बनता है। यहाँ पे हमारा सोया चाप बॉयल हो गया, दस मिनट हो चुका था और उसको निकाल के अलग रख देंगे। और यहाँ पे गाइस सोया चाप हमारा बॉयल हो गया, उससे स्टिक बाहर निकालेंगे। और यहाँ पे बिरयानी बनाने के लिए मैं ना पानी बॉईल कर रही हूँ, उसमें मैंने सारे गरम मसाले डाले, जैसे जीरा, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, काला मिर्च और हरी मिर्च, अदरक की स्लाइस, जितने पास पास आपके गरम मसाला हो ना सब डाल देना। इतना टेस्टी इसका फ्लेवर आता है, चावल का मज़ा आ जाता है। थोड़ा सा नींबू, नमक और तेज़पत्ता डाल के पानी को है ना बॉयल होने के लिए रख देना। इसी में हम लोग चावल बनाएंगे। बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल चावल बनता है, मुंह में तो पानी आ जाता है। स्टिक को हमने सोया चाप को बाहर कर दिया। पाँच दस मिनट में हमारा फ्लेवरफुल पानी है ना जो बॉयल होने लगा। चावल को जो हमने रखा था फूलने के लिए, उससे पानी निकाल के चावल को पानी के अंदर डाल देंगे पकने के लिए। याद रखना है हमको 90 परसेंट ही बस चावल पकाना है। थोड़ा सा फ्लेवर और ऐड करने के लिए उसमें दूध डाल देंगे, लेकिन चावल को इस स्टेज पे चलाएंगे नहीं डालने के बाद, और क्योंकि हमारा चावल टूट जाएगा, हमें खिला खिला बिरयानी बनाना है। यहाँ पे मैंने तेल गरम करके उसमें सोया चाप अंदर डाल दिया। अब हम लोग पाँच मिनट बाद चावल को चलाएंगे ताकि नीचे पकड़ ना ले। यहाँ पे लाल लाल फ्राई करना है, मतलब हाई हाई फ्लेम पे ही, ज़्यादा लो पे नहीं, मीडियम टू हाई पे ही रेड रेड हमें सोया चाप फ्राई करना है। हमारा सोया चाप बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है, तेल भी ज़्यादा नहीं सोखता है क्योंकि ये बॉयल होता है।
है ना, इसलिए तेल नहीं सोखता। इस स्टेज पे भी आप शाम को है ना चटनी वटनी के साथ खाओगे ना तो मज़ा आ जाएगा, लेकिन हमें तो बिरयानी बनाना है। मेरे मुंह में बहुत ज़्यादा पानी आ रहा था, थोड़ा सा टेस्ट किया, मेरा दिमाग ही घूम गया। हमारा चावल बॉयल हो गया है नाइन्टी परसेंट, मतलब एक दो दाना दबा के देखना, अगर कच्चा रहा ना तो चावल को निकाल लेना है, क्योंकि बिरयानी खिला खिला बनता है ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे चावल से पानी मैंने जाली वाले प्लेट पे निकाल के साइड में रख दूँगी चावल ठंडे होने के लिए। सारा पानी मैंने बाहर निकाल दिया और पानी को फेंक दिया। यहाँ पे जो खड़ा खड़ा चीज़ दिख रहा है जैसे हरा मिर्चा, वो हटा दूँगी और किचन मेरा थोड़ा सा गंदा हो गया था उसको क्लीन कर लूँगी। यहाँ पे मैंने चार प्याज लिया है बिरयानी में डालने के लिए। प्याज को हमें फ्राई करना है और प्याज इतना झांक दे रहा था। उसके बाद मैंने है ना ये वाला कटर से, चिप्स कटर से प्याज को पतला पतला स्लाइस कर लिया। आप है ना चाकू से नहीं काटना, आप इससे काटोगे ना तो आपका प्याज इतना पतला पतला स्लाइस होगा ना, आप बिलीव भी नहीं कर सकते हो। सारे प्याज को अलग अलग खोल लेना है, ठीक है। और कढ़ाई गरम कर देना है और हाई फ्लेम पे प्याज को हमें है ना भूनना है, अच्छा खासा भूनना है, जैसे हम लोग प्याजी भूनते हैं या चिप्स भूनते हैं वैसे। प्याज का यहाँ पे भुना हुआ हम लोग बिरयानी बिरयानी में प्याज यूज़ करते हैं तो बिरयानी का टेस्ट है ना बहुत चरगुना हो जाता है, क्योंकि यही हमारा मेन टिप्स है प्याज भूनना। यहाँ पे हम लोग है ना एक कप, बड़ा कप से भर के हम लोग दही लेंगे। दही को चाल के पानी से अलग कर देना, मतलब दही से पानी निकाल देना है। यहाँ पे दही को है ना मिक्स कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्दी थोड़ा सा डाल देंगे, एक चम्मच, छोटा चम्मच है मेरा, दो चम्मच, तीन चम्मच धनिया पाउडर भर भर के डाल देंगे और अच्छे से मसाले को मिक्स कर देंगे। अब हम लोग का ये मेन मसाला है बिरयानी बनाने का। यहाँ पे आप कोई भी स्टील का पतीला वतीला चढ़ा लेना, उसमें देसी घी डाल लेना। देसी घी ना हो तो आप रिफाइंड भी डाल सकते हो। मैंने देसी घी और बटर डाला है, आप रिफाइंड भी इसके जगह पे डाल सकते हो। थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाला, जैसे जीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची डाल दिया। उसके बाद उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया दो चम्मच और भून लेंगे हम। मैं है ना रेस्टोरेंट ढाबा स्टाइल बना रही हूँ गाइस, बिल्कुल अलग स्टाइल से। अब भूनने के बाद थोड़ा सा पानी डाल देंगे, आधा कप, ज़्यादा नहीं डालना है। और जो दही हमने मिक्स करके रखा था वो डाल देंगे और उसमें भुना हुआ प्याज आधा डाल देंगे, मतलब दो प्याज भुना हुआ डाल देंगे। कश्मीरी मिर्च मैंने दो चम्मच डाला है भर भर के। और उसके बाद यहाँ पे दो चम्मच ज़ीरा पाउडर और इसके बाद बिरयानी मसाला दो चम्मच डालना। बिरयानी मसाला नहीं हो तो आप कढ़ाई मसाला भी डाल सकते हो घर पे बना के। आप बेटर होगा कि आपके पास कढ़ाई मसाला नहीं हो तो आप दो चम्मच बिरयानी मसाला या गरम मसाला भी डाल सकते हो बिरयानी मसाले के जगह पे। फिर उसके बाद धनिया पत्ता डाल देना और जितना सोया चाप फ्राई किया हुआ है सब डाल के और मसाले को भून लेना। फ्लेम को मीडियम टू हाई करके नमक डाल लेना टेस्ट के अकॉर्डिंग। आपका मसाला जल्दी भून जाएगा क्योंकि इसमें ना प्याज ना टमाटर है, इसलिए आपका मसाला जल्दी भून जाएगा। कसूरी मेथी डाल देना और उसके बाद मसाले को भून लेना। पाँच मिनट बाद आपका मसाला कुछ ऐसा दिखने लगेगा, ठीक है? और इसमें मसाला का फ्लेवर इतना अच्छा आता है। थोड़ा सा इसमें गर्म पानी डाल देना ताकि जो थोड़ा सा गर्म पानी इसलिए डाला है ताकि जो मसाले का फ्लेवर है चावल में भी ऐड हो सके। चावल का लेयर लगा लेना गाइस ऐसे। उसके बाद उसमें है ना धनिया पत्ता ऊपर से बिछा देना। प्याज जो हमने दो फ्राई किया हुआ बचा था वो बिछा दिया, गरम मसाला डाल देना और थोड़ा सा केसर डाल देना। केसर को मैंने दूध में गरम करने के लिए रख दिया, आपके पास केसर नहीं होगा तो छोड़ देना। फ़ूड फ्लेवर, फ़ूड कलर को पानी में घोल के ऐसे डाल देना जिससे कलर फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। केसर को ऊपर से मैंने ऐसे डाल दिया। थोड़ा सा दो कप मैंने दो छोटे वाले कटोरी से केवड़ा वाटर डाला, केवड़ा जल। ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो, छोड़ भी सकते हो। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आटा गूँथ ले रही हूँ क्योंकि मुझे दम लगाना है चावल और बिरयानी में। तो यहाँ पे थोड़ा सा आटा गूँथ लिया, उसके बाद तावा को गरम करके उसके ऊपर मैंने ऐसे डाल दिया है और उसमें मैंने दो चम्मच दूध डाल दिया है और आटे को चारों तरफ़ से लगा के मैं इसे पैक कर दूँगी। थोड़ा सा मेरा क्लिपिंग मिस हो गया है आटा लगाते टाइम, मैंने किचन भी साथ साथ क्लीन कर लिया और दम लगाने के लिए तावे के ऊपर जब मैंने वो बिरयानी का पॉट रखा है ना तो फ्लेम को लो कर देना है और 10 मिनट तक अच्छे से दम लगाना है। लो फ्लेम पे आपको तावे के ऊपर हांडी रख देना है और अच्छे से 10 मिनट तक दम लगाना है आटे का ले, लोई से ढक्कन बंद करके। यहाँ पे मैं रायता बना रही हूँ सारे वेजिटेबल जैसे गाजर, खीरा टमा, नहीं, टमाटर नहीं, प्याज, धनिया पत्ता सबको डाल दिया है दही के अंदर। थोड़ा सा काली मिर्च, नमक, चीनी, चाट मसाला, काला नमक सबका वो दे दिया है, भुना हुआ ज़ीरा डाल के रायता लगा दिया है गाइस। तो यहाँ पे प्याज वाज भी कट करके डाल रही हूँ, मेरा हाथ भी कट गया था थोड़ा सैलेड के लिए प्याज काट लिया, तब तक हमारा बिरयानी दम लगा रहा है, देख रहे हैं ना। और तड़का दे दिया है, तड़के में रायता में तड़का देना है, जिसमें मैंने कड़ी पत्ता, मिर्चा, जीरा, राई का फोड़न दे के तड़का लगा लिया। मेरे हस्बैंड जी आ गए हैं और हम लोग जा रहे हैं अब प्लेट लगाने। दस मिनट हो चुका है।
तावे को गरम करके तब हांडी को उसके ऊपर 10 मिनट के लिए फ्लेम लो करके रखना है। मेरा बिरयानी बन के रेडी हो गया है गाइस। कमेंट्स में लिखिएगा कि कैसा लगा आपको बिरयानी और प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट्स कीजिएगा। यकीन मानिए एक बार मेरे कहने पे आप लोग ट्राई कीजिए, घर के लोग आपका उंगली ना चाटने लगे और बड़ाई का पुल ना बांधने लगे तो मेरे कमेंट्स में आके बोलिएगा गाइस। यहाँ पे मैंने देसी घी चटनी के साथ सर्व कर दिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। हाँ, और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। Bye bye.